नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। Jeevan Jyoti चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो होगी अगहन मास गुरुवार के विषय में और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात कि अगहन मास का जो प्रथम गुरुवार है अर्थात 21 नवंबर 2024, इस दिन गुरु पुष्य नक्षत्र की प्राप्ति हो रही है। तो इस दिन पुष्य नक्षत्र है और दिन गुरुवार का है और वो भी अगहन मास का गुरुवार जो कि माता महालक्ष्मी जी को समर्पित है। तो ऐसा अद्भुत संयोग हमें प्राप्त हो रहा है कि इसमें कितने सारे लाभ हमको मिलने वाले हैं। माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा, श्री हरि नारायण जी की असीम कृपा हमें प्राप्त होने वाली है। जो भी भाई बहन अगहन गुरुवार का व्रत पहली बार उठा रहे हैं उनके लिए ये बहुत ही अच्छा संयोग है कि वो पुष्य नक्षत्र में इस व्रत को प्रारंभ कर रहे हैं। तो इससे अच्छा संयोग तो और कुछ हो ही नहीं सकता है। तो आज की वीडियो में आप लोग पूजा विधि जानेंगे, साथ में आप लोग ये भी जानेंगे कि पुष्य नक्षत्र का लाभ ज्यादा से ज्यादा आप लोगों को कैसे प्राप्त हो और क्या-क्या आपको पुष्य नक्षत्र में करना चाहिए जिससे कि माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके ऊपर सदा सर्वदा बनी रहे। तो देखिए दोस्तों, अगहन मास का जो प्रथम गुरुवार 21 नवंबर को है और ये दिन जो है पद्म पुराण के अनुसार इस दिन जो माता महालक्ष्मी जी के निमित्त व्रत रखते हैं, उनकी पूजा अर्चना करते हैं, उनके मंत्रों का जप करते हैं या फिर कनकधारा स्तोत्र, श्री सूक्त का पाठ या फिर विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करते हैं, उनके पुण्य का वर्णन किया ही नहीं जा सकता है। उन्हें कितनी पुण्य की प्राप्ति होती है और कितनी कृपा प्राप्त होती है इसका वर्णन कर पाना असंभव है। तो आप सभी लोग जो भी हमारे भाई बहन व्रत नहीं उठा पा रहे हैं वो लोग भी इस दिन विधि विधान से पुष्य नक्षत्र में माता महालक्ष्मी जी की पूजा अर्चना आप लोग जरूर कीजिएगा। सात्विक भोजन ग्रहण करते हुए आप संपूर्ण पूजा अर्चना, जितनी पूजा हम लोग व्रत में करते हैं जिस प्रकार से, उतनी ही पूजा उसी प्रकार से आप पूजा बिना व्रत रखे भी कर सकते हैं, इसमें कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए आइए पूजा विधि जानते हैं और साथ में आपको क्या विशेष कर लेना है वो भी जानेंगे। तो सबसे पहले मैं बता देती हूँ कि इस पुष्य नक्षत्र में आपको पूजा अर्चना, मंत्र जप इत्यादि तो करना ही करना है। इस दिन आप अपने घर में कुछ ऐसी वस्तु जो कि बहुत ही कम बजट में आ जाने वाली है, जैसे कि सोना चांदी इत्यादि खरीदना सभी के बजट में नहीं है, तो इस दिन आप अपने घर में गांठ वाली हल्दी खरीद कर जरूर लाइएगा। बच्चों की पुस्तक खरीदनी हो, कॉपियां खरीदनी हो, कहने का मतलब विद्या से संबंधित कोई वस्तु खरीदनी हो तो जरूर खरीद लीजिएगा। पूजा से संबंधित कोई वस्तु खरीदनी हो इस दिन तो जरूर खरीद लीजिएगा, क्योंकि पुष्य नक्षत्र में खरीदारी करना, शुभ चीजों की खरीदारी करना और पुष्य नक्षत्र में जो हम पूजा पाठ करते हैं, मुख्य रूप से मंत्र का जप करते हैं, माता लक्ष्मी जी की पूजा, श्री हरि नारायण जी की पूजा करते हैं, इसका हमें कई गुना, करोड़ों गुना पुण्यफल प्राप्त होता है।
तो आप लोग कुछ न कुछ ऐसी सामग्री अपने घर में खरीद कर जरूर लाइएगा। हल्दी जो कि बृहस्पति का कारक होती है और गुरु पुष्य नक्षत्र में हमें गांठ वाली हल्दी खरीद कर जरूर लानी चाहिए। देखिए हल्दी पाउडर वाली भी आती है, लेकिन गांठ वाली हल्दी शुभ मानी जाती है, तो आप लोग गांठ वाली हल्दी खरीद कर लाइएगा। और जो गुरुवार के व्रत की आप पूजा करेंगे, चौकी स्थापित करके जब आप पूजा अर्चना करेंगे तो माता रानी के चरणों में वो हल्दी आप लोग जरूर रखिएगा। 5 गांठ या 7 गांठ हल्दी जरूर रखिएगा, ये मैं पहले ही बता दे रही हूँ। वैसे मैंने अगहन गुरुवार व्रत के विषय में संपूर्ण आप लोगों को वीडियो दी है और बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर आपको मैंने दिए हैं, आप लोग जरूर चेकआउट कीजिएगा। आइए पूजा विधि जानते हैं। तो सबसे पहले तो आप लोग बुधवार के दिन ही बालों को धुल लीजिएगा, माताएं बहनें बालों को धुल लेंगी। और जो भी डीप क्लीनिंग अर्थात बहुत ही विस्तृत सफाई जो आपको अपने घर की करनी, चद्दर इत्यादि आपको धुलने हैं, तो आप ये बुधवार को ही धुल लीजिएगा। गुरुवार के दिन आपको केवल दैनिक सफाई करनी है, अर्थात झाड़ू पोछा अपने घर में करना है। इस बात के लिए आप बिल्कुल भ्रमित मत होइएगा कि हमें गुरुवार के दिन झाड़ू या पोछा अपने घर में नहीं लगाना चाहिए, बिल्कुल लगाना है। झाड़ू पोछा हमारी दैनिक सफाई है, तो इसमें हमें दोष नहीं लगने वाला है। अब माताएं बहनें ब्रह्म मुहूर्त में उठें, उसके बाद सबसे पहले अपने घर में झाड़ू लगाएं, घर की सफाई करें और मुख्य द्वार की सफाई कर लें नहाने से पहले। इतना कार्य आपको नहाने से पहले कर लेना है। उसके बाद आप स्नान करें, पानी में आप हल्दी जरूर डालिएगा। एक तो पुष्य नक्षत्र है, गुरुवार का दिन है और माता महालक्ष्मी जी का व्रत भी है, तो आप लोग पुष्य नक्षत्र में हल्दी डालकर स्नान जरूर कीजिएगा, सबसे पहला कार्य। इसको करने के बाद आप पीला वस्त्र धारण कर सकती हैं और माता लक्ष्मी जी की पूजा के निमित्त आप चाहें तो लाल वस्त्र भी धारण कर सकती हैं। वैसे पुष्य नक्षत्र है तो आप पीला वस्त्र धारण करें तो बहुत उत्तम है। उसके बाद सबसे पहले आप अपने दहलीज का पूजन कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं ये भी बता दूं कि मान लीजिए कोई भी भाई बहन बहुत ही व्यस्तता है, सुबह उनके पास ज़्यादा समय नहीं होता है, तो वो लोग दहलीज पूजन शाम को भी कर सकते हैं, क्योंकि माता लक्ष्मी जी के व्रत में दोनों ही समय पूजा करना आवश्यक होता है। तो संध्या पूजन में भी आप लोग दहलीज पूजन कर सकते हैं, लेकिन ब्रह्म मुहूर्त में दहलीज पूजन जो किया जाता है इसका लाभ अनंत गुना हमें प्राप्त होता है। इससे माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा हमें प्राप्त होती है। तो दहलीज पूजन मैं बता दे रही हूँ, विधि यही रहेगी, चाहे आप संध्या के समय करें या सुबह करें। तो दहलीज पूजन के लिए सबसे पहले गुरु पुष्य नक्षत्र के कारण मैं बता रही हूँ कि हल्दी से स्वास्तिक बनाइएगा। वैसे तो आप रोली से भी स्वास्तिक बना सकते हैं, कुमकुम से भी स्वास्तिक बना सकते हैं, सिंदूर से भी स्वास्तिक बना सकते हैं, लेकिन पुष्य नक्षत्र है तो हल्दी से आप लोग स्वास्तिक बनाइएगा। उसके बाद छोटा सा आप पात्र लेकर उसमें जल रखिएगा, जल में आप थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिएगा। उसके बाद वहां पर एक दीपक प्रज्वलित कीजिएगा, घी का या तिल के तेल का, और माता लक्ष्मी जी का आवाहन कर लीजिएगा। उसके बाद इस व्रत में माता जी के चरण चिन्ह बनाने का विशेष विधान है, तो आप चरण चिन्ह चाहें तो नए चावल से बना सकते हैं। वैसे गुरुवार के व्रत में, मतलब aghan guruvar के व्रत में नए चावल या नए चावल के आटे से चरण चिन्ह बनाने का विशेष महत्व होता है।
तो आप चाहे बना सकते हैं या फिर आप अबीर, गुलाल, हल्दी इत्यादि से भी चरण बना सकते हैं। चरण आपको जोड़े में बनाना होता है और विषम संख्या में पाँच, सात, ग्यारह, नौ इस तरह से आपको बनाना होता है और बाहर से अंदर की तरफ आते हुए आपको चरण चिन्ह बनाना है, ये बहुत जरूरी है। मतलब मुख्य द्वार से अंदर की तरफ आते हुए कि माता लक्ष्मी जी हमारे घर में प्रवेश कर रही हैं, इस डायरेक्शन में आपको चरण बनाना है और थोड़ा सा साइड बनाइएगा जिससे कि आते जाते किसी का पैर ना पड़े। जो आप दीपक रखेंगे उसकी जो लौ होगी वो आपके घर के अंदर की तरफ होनी चाहिए। ये बात हो गई। अब आपको चौकी की स्थापना करनी है। चौकी पे आप पीला वस्त्र बिछाइए, बहुत ही उत्तम है। आप चाहें तो लाल भी बिछा सकते हैं क्योंकि ये माता लक्ष्मी जी की पूजा का दिन है। तो वहाँ पर आप पीला या लाल वस्त्र बिछा लें। उसके बाद कलश की स्थापना करें। यहाँ पर मैं बता दूं कि कलश के नीचे जो हम आसन रखते हैं चावल या धान का, वो नई फसल का ही होना चाहिए। ये बहुत ही उत्तम होता है। नए धान्य का, नए अनाज का बहुत ही महत्व होता है इस गुरुवार के व्रत में। तो आप धान या चावल नया रखिएगा आसन देकर। उसके बाद पात्र में, मतलब लोटे में जो भी आप पात्र ले रही हैं उसमें गंगा जल डालिएगा, हल्दी गांठ वाली, सिक्का, दूर्वा, सुपारी, लौंग, इलायची, पुष्प इत्यादि डालकर आप स्वच्छ जल डालकर कलश की स्थापना करेंगे। पंच पल्लव ऊपर रख दीजिएगा और इस पूजा में आपको श्री कलश की स्थापना करनी है। श्री कलश की स्थापना अर्थात कलश के ऊपर आपको नारियल रखना है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो नारियल आपको जटा वाला लेना है, पानी वाला लेना है, उस पर आपको स्वास्तिक बना देना है, एक लाल चुंदरी या कलावा आपको लपेट देना है और पंच पल्लव के ऊपर वो जो नारियल का मुख है वो आपकी तरफ होना चाहिए, अर्थात जो लोग पूजा करेंगे उनकी तरफ होना चाहिए। इस डायरेक्शन में आप नारियल की स्थापना कर दीजिए। कलश में आप स्वास्तिक बना दीजिए, मौली बांध दीजिए। अब आपको दीपक की स्थापना करनी है तो आप दीपक के लिए भी आप आसन देंगे, पुष्प का आसन दें या फिर अक्षत मतलब चावल का आसन दें, एक पात्र में रखें या फिर आप स्वास्तिक हल्दी से बनाकर आसन दें और आसन लगाकर आप दीपक प्रज्वलित करें। अब अगली बात, माता महालक्ष्मी जी की जो प्रतिमा है, यदि अकेली की प्रतिमा है, माता लक्ष्मी जी की केवल प्रतिमा है, तो आप अलग से सुपारी से श्री हरि नारायण जी और भगवान गणेश जी की स्थापना कर लें। यदि भगवान विष्णु जी के साथ है तो आप गणेश भगवान जी की स्थापना सुपारी से कर लें। मतलब माता लक्ष्मी जी की पूजा में आप श्री हरि नारायण जी की स्थापना और भगवान गणेश जी की स्थापना अवश्य करें। भगवान गणेश जी की स्थापना करने के बाद आप हल्दी से या फिर गाय के गोबर से माता गौरी जी की स्थापना कर लें। गौरी गणेश जी की स्थापना हो गई, श्री हरि नारायण और माता लक्ष्मी जी की स्थापना हो गई। कलश में आप सभी देवी देवताओं की स्थापना कर लेंगे, मतलब आवाहन कर लेंगे। ये कार्य पूर्ण हो गया। अब आप भोग प्रसाद में क्या लगाएंगे उसको भी जान लेते हैं। तो भोग प्रसाद में आप सात्विक फलाहारी भोग भी लगा सकते हैं, मौसमी फलों का भोग लगा सकते हैं, केले का भोग भी आप लगा सकते हैं।
सात्विक मिष्ठान का भोग लगा सकते हैं और नए चावल की खीर बनाकर भी आप भोग लगा सकते हैं। खीर का भोग तो हमें लगाना ही चाहिए। आप चाहें तो ये जो खीर का भोग है ये संध्या पूजन में भी लगा सकते हैं और उसी को आप ग्रहण कर सकते हैं। तो आप चाहें तो सुबह मखाने की खीर या साबूदाने की खीर लगा सकते हैं या फिर सुबह की जो खीर आपने भोग में लगाया है पूरे परिवार में आप वितरित कर दें और जो व्रती हैं, मतलब जो व्रत रखे हैं, वो इस खीर को संध्या पूजन आरती इत्यादि के बाद ग्रहण करेंगे। ये बात हो गई। अब चौकी की सजावट आप और भी कैसे कर सकती हैं, तो चौकी की सजावट आप चारों तरफ से केले के पत्ते से आप उसको सजा सकती हैं या फिर जो धान की बाली होती है उससे आप तोरण लगा सकती हैं, आम के पत्तों का तोरण बनाकर, मतलब चौकी को आप जैसे भी सजाना चाहें, मंडप की तरह सजाना चाहें तो आप सजा सकती हैं, ये आपकी इच्छा के ऊपर है। अब आपको भोग प्रसाद इत्यादि की व्यवस्था करने के बाद थाल में आप पूजन सामग्री रख लें, रोली, कुमकुम, हल्दी, सिंदूर, धूप, दीप, पुष्प, ये सारी चीज़ें रख लें। भगवान गणेश जी के लिए दूर्वा, जनेऊ, पान का पत्ता, ये सारी चीज़ें आप व्यवस्था करके रख लें। दो जगह पात्र में आप जल रख लें, एक स्वयं आचमन के लिए, एक देवी देवताओं के लिए स्नान कराने के लिए। तो इस तरह से आप सब व्यवस्था कर लें। फिर आसन लगाकर बैठें, आचमन करें तीन बार, ओम केशवाय नमः, ओम नमो नारायणाय नमः, ओम माधवाय नमः। और उसके बाद अपने ऊपर आप जल छिड़के, ओम भूर्भुवः स्वः गायत्री मंत्र संपूर्ण बोलकर। इस तरह से करने के बाद आसन पे थोड़ा सा जल छिड़क कर पवित्र होकर आप बैठ जाएं। अब सबसे पहले आप सभी देवी देवताओं को स्नान कराएं। यदि आपने मूर्ति रखी है तब तब आप गंगा जल या पंचामृत से स्नान कराएं, विधिवत स्नान कराएं। यदि आपने फोटो या चित्र रखा है तो आप सांकेतिक स्नान कराएं, अर्थात जल छिड़क कर सबसे पहले भगवान गणेश जी से आप प्रारंभ करें। माता गौरी जी, कलश में सभी देवी देवता, फिर श्री हरि नारायण जी, माता लक्ष्मी जी, नारियल के ऊपर जो दीप ज्योति है वो माता लक्ष्मी जी का स्वरूप है, सब कुछ आप स्नान करा दें, दीपक प्रज्वलित कर दें, धूप जलाकर रख दें, भोग प्रसाद सामने रख दें। माता रानी को आप वस्त्र या कलावा, चुंदरी, आपने जो भी आपके पास है आप उनको उड़ा दें। उसके बाद आप सबसे पहले भगवान गणेश जी की वंदना करें, प्रार्थना करें और उनको दूर्वा, पान, सुपारी, लौंग, इलायची, सिंदूर अर्पित करें। भगवान गणेश जी को सिंदूर अर्पित किया जाता है और बाकी जो देवता हैं, मतलब हनुमान जी को भी सिंदूर अर्पित किया जाता है, आप सभी लोग जानते हैं। बाकी देवता हैं जो, उन्हें पीला चंदन अर्पित किया जाता है या फिर अष्टगंध चंदन। माता रानी मतलब सभी जो देवी जी हैं उनको सिंदूर अर्पित किया जा सकता है। तो आप इस तरह से माता लक्ष्मी जी को सिंदूर अर्पित करें। कलश में आप सिंदूर से तिलक कर दें। उसके बाद कलश में जितने भी देवी देवता हैं सबका आवाहन करें, पूजन करें। माता गौरी जी को आप सिंदूर अर्पित करें, पीला चंदन, रोली, कुमकुम, पीले चंदन या हल्दी से श्री हरि नारायण जी को तिलक करें, माता लक्ष्मी जी को सिंदूर से तिलक करें, वस्त्र अर्पित करें। तिलक करने के बाद कलावा आप थोड़ा-थोड़ा कलावा तोड़कर सभी देवी देवताओं को वस्त्र के रूप में आप कलावा अर्पित कर दें। अब आप पुष्प अर्पित कर दें। सभी लोगों को आप धूप समर्पित करें, धूप जलाकर आप रख दें सामने। अब तुलसी पत्र की जहाँ तक बात आती है तो यदि आपने श्री हरि नारायण जी के लिए अलग से भोग प्रसाद रखा है तो आप उसमें तुलसी पत्र डाल सकती हैं, नहीं तो आप केवल भगवान नारायण जी के चरणों में आप तुलसी पत्र अर्पित कर दें और भोग प्रसाद आपने इकट्ठा ही रखा है तो माता लक्ष्मी जी के भोग में तुलसी पत्र नहीं पड़ेगा, इसलिए आप श्री हरि नारायण जी को अलग से तुलसी पत्र समर्पित कर सकती हैं। भगवान गणेश जी को भी तुलसी पत्र अर्पित नहीं किया जाता है, तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। अब ये सारे कार्य करने के बाद अब आपको माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्रों का जप करना है या फिर कनक धारा स्तोत्र, श्री सूक्त का पाठ कर लें, या फिर आप माता लक्ष्मी जी की चालीसा का पाठ कर लें, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर लें। गुरु पुष्य नक्षत्र में यदि आपने विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर लिया तो ये समझ लीजिए कि ये आपके लिए चमत्कारी लाभ आपको पहुंचाने वाला है। तो इससे अच्छा समय, इससे उत्तम समय और क्या हो सकता है कि प्रथम गुरुवार है, पहली बार आप पूजा कर रहे हैं और यह पूजा आपकी गुरु पुष्य नक्षत्र में हो रही है। तो इस तरह से आप जो भी पाठ कर पाएँ, जितना भी आपसे बन पड़े आप करें। उसके बाद विधि विधान से पूरे परिवार मिलकर आरती करें, नैवेद्य जो भी है उसे आप समर्पित कर दें। उसके बाद आप आरती इत्यादि करके क्षमा प्रार्थना कर लें। उसके बाद आपको व्रत दिन भर मीठा ही फलाहार करके रखना है, नमक का सेवन आपको नहीं करना है। संध्या के समय वही खीर आप जो भोग प्रसाद में अर्पित करें, करेंगी, संध्या के समय करें या सुबह करें, आपको वही अनाज के रूप में एक अनाज वही आपको प्रसाद खाना है। अब संपूर्ण पूजा आपको इसी प्रकार से संध्या के समय भी करनी है। आप फिर से गर्म पानी से स्नान कर लें या फिर हाथ पैर मुख धोकर अपने वस्त्रों को बदलकर फिर से आप जो पुष्प सुबह का है वो सब हटाकर चंदन इत्यादि पोंछकर साफ करके आप फिर से पात्र को साफ करके आप दोबारा से उसी तरह से उसी प्रकार से आप पूजन अर्चन करें। अब सुबह की पूजा में यदि आप विस्तृत रूप से पाठ इत्यादि नहीं कर पाए हैं या नहीं कर पाई हैं तो आप ये पाठ इत्यादि संध्या के समय भी कर सकती हैं या फिर दोनों ही समय आप कर सकती हैं। दीपक की जहाँ तक बात है, आप चाहें तो प्रत्येक गुरुवार को अखंड दीप प्रज्वलित कर सकती हैं। मतलब सुबह आप दीपक आपने प्रज्वलित किया, वो पूरे दिन और पूरी रात्रि जले, अगले दिन शुक्रवार को जब दीपक अपने आप शांत हो जाए तब आप वहाँ से उसे हटा सकती हैं। चौकी हटाने की बात जहाँ तक है, ये शुक्रवार की सुबह चौकी हटाई जाएगी। चौकी आप भले ही ना हटाएं, लेकिन आपको कलश हटाना है। कलश के नीचे जो अक्षत आपने रखा है वो पक्षियों को दे दें या फिर गऊ माता को दे दें। कलश के जल का छिड़काव अपने घर में कर दें। पुष्प पत्तियां जो भी हैं पंचपल्लव वो आप एकत्रित करती जाएं एक जगह। बाद में आप जब पूरी पूजा, प्रत्येक गुरुवार की पूजा समाप्त हो जाए तब आप उसे विसर्जन कर सकती हैं। और चौकी यदि आप वहीं पर रखना चाहती हैं तो चौकी और माता जी का जो चित्र है आप वहीं पर रहने दें, लेकिन प्रतिदिन सुबह और शाम आप धूप दीप आरती जरूर करें, भोग प्रसाद जरूर अर्पित करें। और फिर बुधवार के दिन, मतलब अगले बुधवार के दिन चौकी का जो वस्त्र है माता जी को जो आपने उठाया है वो सब साफ करके फिर दोबारा से आप बिछाएं, क्योंकि आपको फिर अगले गुरुवार को पूजा करनी है। और फिर से आप कलश में स्वच्छ जल भरें, फिर से जो कलश की स्थापना की विधि है आप करके फिर से उसी तरह से पूजा करें। तो दोस्तों ये थी संपूर्ण पूजा गुरु पुष्य नक्षत्र में किस प्रकार से आप अधिक से अधिक लाभ प्राप्त कर पाएँ, अधिक से अधिक आपको पुण्य की प्राप्ति हो और माता रानी अस्थायी रूप से, स्थिर रूप से आपके घर में निवास करें, ऐसी कामना मैं करती हूँ। और भी कोई प्रश्न हो तो आप लोग पूछ लीजिएगा। वीडियो आपको उपयोगी लग गई हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी मैया जरूर लिखिएगा। दोस्तों फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। नमः शिवाय, हर हर महादेव।